आचार्य जी जैसा आपने कहा था कि विचार और अहंकार की जो जकड़ है उससे निकलने के लिए कोई बड़ा उद्देश्य ढूंढ के उसमें कूद पड़ो। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ऐसा ही आपने ऐसा ही कुछ आपने कहा था। तो आ, ये कूद ये कूदने की प्रक्रिया ये क्या होती है? क्योंकि आज तक जो भी किया है उसमें जितना याद आता है सब मन नफ़ा नुकसान देख के कैलकुलेट करके सब सोच के किया है भले ही वो बाद में जाके गलती हो गया हो लेकिन।
शुरुआत में नहीं पता चलेगा कि लक्ष्य बहुत बड़ा है। देखो, हमारी हालत ऐसी है जैसे कोई बहुत नशे में सोया पड़ा हो, बेहोश। हम्म? और उसके चारों ओर आग लगी हुई है, चारों ओर आग लगी हुई है, पूरा मोहल्ला जल रहा है, ठीक है। वो अपने कमरे में कैसा पड़ा हुआ है अपने बिस्तर पर? बेहोश। उसको वो पूरी आग दिखाई दे रही है क्या? उसको वो पूरा जलता हुआ क्षेत्र दिखाई दे रहा है क्या? कहो, उसे ये सब कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि वो अपने कमरे में बंद पड़ा है। उसको अधिक से अधिक प्रतीत होगा, अनुभव होगा तो क्या? कुछ धुआँ सा, और वो तो बेहोश पड़ा है। आप जब बेहोश पड़े हो तो कोई गंध वगैरह आती है? या उसको पता चलेगी तो कुछ गर्मी, कुछ ताप, कि गर्मी हो रही है, सोते सोते ही पसीना आ रहा है। लेकिन आप बहुत बेहोश पड़े हो तो गर्मी भी नहीं पता चलती। हाँ, थोड़ा थोड़ा अगर धुआँ तीव्र है, गर्मी तीव्र है, तो थोड़ा थोड़ा एहसास होने लगेगा, दम घुटेगा। तो आप इतने ही कर सकते हो कि आप कहो यार इस कमरे में गर्मी बहुत हो रही है, अपनी नींद में कहो, अपनी बेहोशी में कहो गर्मी बहुत हो रही है, पता नहीं कहाँ से कुछ धुआँ आ रहा है, लगता है माँ ने आज रोटी जला दी है रसोई में, मोहल्ला जल रहा है, कहाँ पता चलेगा। कोई बड़ी बात हो रही है आपको ही पता ही नहीं चलेगा। अभी आपको यही लगेगा कि शायद वहाँ रसोई में किसी ने आज थोड़ी रोटी भून के रख दी है, बिल्कुल तो उसी का धुआँ आ रहा है, इतना ही कुछ जल गया, वो इससे ज़्यादा क्या जल रहा है। तो आप अपने बिस्तर से उठते हो, कहते हो जा रहा हूँ दूसरे कमरे में लेटने, और अभी आप किस हालत में हो? बेहोशी, आंख भी ऐसे मिच मिचा रहे हो बिल्कुल, वो ऐसे ही अपना थोड़ा थोड़ा चले कह रहे हैं दूसरे कमरे में जा रहा हूँ लेटने, वहाँ पंखा वंखा चला दूंगा, यहाँ गर्मी बहुत हो रही है, धुआं आ रहा है, पता नहीं क्या है। अब दरवाज़ा खोला तो दिखाई दिया कि वहाँ तो और धुआं है, कुछ लपटे वपटे भी दिखाई दी। जब आप दिखाई दी लपटे तब बेहोशी का क्या होगा? थोड़ा हटेगी। हाँ, बेहोशी थोड़ी हटी तो अरे लगता है कि कहीं कुछ थोड़ी आग वाग लग गई है क्या रे, जाएं जरा बगल से बुलाएँ किसी को, देखें क्या हुआ है, कहीं कुछ शॉर्ट सर्किट हुआ है क्या थोड़ा बहुत। तो अब गए किसी और दरवाजे से बाहर को निकले कि कहीं किसी को बुला लाएँ। अब बाहर क्या देखा कि जिधर नजर जा रही है आग ही आग है। अब नींद और बेहोशी का क्या होगा? अब बिल्कुल नींद छूमंतर, बेहोशी फाख्ता हुई, अब आँख बिल्कुल खुल जाएगा, हैं? अब कोई बड़ा लक्ष्य मिल गया ना, क्या है बड़ा लक्ष्य? मुक्ति। अब मिला, अब पता चला कि मुक्ति कितनी मुश्किल है। जब तक बेहोशी में अपने बिस्तर पे पड़े थे तब तक कोई बड़ा लक्ष्य हो सकता था क्या? तो शुरुआत में तो छोटा ही लक्ष्य पता चलेगा, तुम उस पर चल लो, उस पर चलोगे तो और बड़ा पता चलेगा, और आगे बढ़ोगे तो और बड़ा पता चलेगा। तो जो लोग बेहोश पड़े रहते हैं एक मामले में, उनको बड़ी सुविधा रहती है। क्या? उन्हें पता ही नहीं चलता कि आग लगी हुई है। हाँ, इतना ही होता है कि उनकी जिंदगी उसी में जल जानी है। हर आम आदमी की जिंदगी ऐसे ही तो है ना, उसे पता ही नहीं चलता कि वो जलने जा रहा है, वो बेहोशी में ही जल जाता है, खत्म हो जाता है, भस्म हो जाता है। जीवन भर बेहोश रहा और फिर भस्म हो गया। यही है ना आम आदमी की कहानी, जीवन भर बेहोश रहा और फिर भस्म हो गया। जो जगते हैं उनकी आफत होती है, लेकिन जो जगते हैं उन्हीं को फिर इस आग से मुक्ति भी मिलती है। और मैं कह रहा हूँ कि मुक्ति का बड़ा लक्ष्य तुमको अचानक यकायक नहीं मिल जाएगा, वो भी तब मिलेगा जब पहले किसी छोटे लक्ष्य पर कुछ थोड़ा आगे बढ़ो तो पता चलेगा कि लक्ष्य भाई बड़ा है, काम बड़ा है, हमें लगा था ये थोड़ा काम है जल्दी निपट जाएगा, ये काम छोटा नहीं, ये काम बड़ा है। फिर और उसी काम में और आगे बढ़ो तो पता चलेगा अरे भैया ये तो बहुत ही बड़ा काम है, ये तो इतना बड़ा काम है कि इसमें पूरी जिंदगी लगा दो तो नहीं पूरा होने वाला। ऐसे जीवन में कुछ गंभीर, गुरु गंभीर, बड़ा महत लक्ष्य मिलता है, बिस्तर पर लेटे लेटे नहीं मिल जाता। जैसे जैसे यात्रा करोगे वैसे वैसे लक्ष्य की गंभीरता तुम्हारे सामने प्रकट होती जाएगी, उद्घाटित होती जाएगी। हम्म? आप इंतजार करो कि आप बिस्तर पर पड़े हो और कोई आके आपको अचानक कोई बहुत बड़ा लक्ष्य थमा जाएगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। हम्म? जो अभी दिखाई दे रहा है उतने से ही शुरुआत करो, फिर देखो क्या होता है।